दोस्तों, अगर आपने zombies horror story part 1, 2 और 3 नहीं देखा है तो पहले जाके उसे देख लीजिए, वरना ये स्टोरी आपको समझ में नहीं आएगी। पिछली वीडियो में आप लोगों ने देखा था कि Gulli Bulli और शॉन पार्क से जा ही रहे होते हैं कि तभी वहाँ पर यूएफओ आ जाता है और उस यूएफओ से तेज़ रोशनी निकलने लगती है। पता नहीं ये यूएफओ इस बार कौन सी बड़ी मुसीबत लाया है। Gulli Bulli और शॉन अपनी जीप से जा ही रहे होते हैं कि तभी उन लोगों की जीप रोशनी के नीचे आ जाती है और यूएफओ उन्हें ऊपर की तरफ खींचने लगता है। यूएफओ उन्हें अंदर खींच ही रहा होता है कि तभी वहाँ पर बाबा अपनी बाइक लेकर आ जाते हैं। बाबा बहुत गुस्से में लग रहे हैं। बाबा तुरंत अपनी बाइक से उतरते हैं और फिर यूएफओ के ऊपर एक ज़ोरदार हमला कर देते हैं। लेकिन ये क्या, बाबा के हमलों का यूएफओ के ऊपर कोई असर नहीं हो रहा है। थोड़ी देर हमला करने के बाद बाबा समझ जाते हैं कि यूएफओ पर हमला करने का कोई फ़ायदा नहीं है। इसके बाद बाबा अपनी शक्तियों से Gulli Bulli की जीप को यूएफओ के अंदर से बाहर निकालने लग जाते हैं। जीप को बाहर निकालने के बाद Gulli Bulli और शॉन जीप से उतरते हैं और बाबा के पास आके खड़े हो जाते हैं। बुल्ली बाबा से बोलता है कि अच्छा हुआ बाबा आप यहाँ पर आ गए, वैसे आपको पता कैसे चला कि हम मुसीबत में फंसे हैं, क्योंकि हमने तो आपको बुलाया नहीं था। बुल्ली की बातें सुनकर बाबा बुल्ली से बोलते हैं कि बुल्ली अभी ये सब बताने का टाइम नहीं है, मैं वो सब तुम्हें बाद में बताऊंगा। पहले ये बताओ कि तुम लोग यहाँ पर फंसे कैसे और यहाँ पर चल क्या रहा है, जल्दी से बताओ क्योंकि मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं है। ये सारी बातें सुनकर गुल्ली बाबा से बताता है कि बाबा हम लोग पार्क आ रहे थे और फिर हमने पार्क में देखा कि पार्क में कोई है ही नहीं, फिर हमने अंदर जाकर चेक किया तो वहाँ पर हमें ज़ॉम्बीज़ मिल गए। और इसके बाद शॉन बोलता है हाँ बाबा, और वो ज़ॉम्बीज़ कब से हमारे पीछे पड़े हुए हैं और ये यूएफओ उन्हें यहाँ ले आया है, पता नहीं यहाँ पर चल क्या रहा है। गुल्ली की बातें पूरी होने के बाद बुल्ली बाबा से बोलता है कि बाबा हो सकता है कि स्पेसशिप दूसरी दुनिया से आया है, क्योंकि पिछली बार सायरन हेड भी इसी यूएफओ से आया था हमारी दुनिया पर कब्जा करने। बाबा बुल्ली की बात सुनकर कहते हैं कि तब तो ये भी हो सकता है कि सायरन हेड दोबारा यहाँ पर हमला करने आया है, अब लगता है उसे सबक सिखाना होगा।
Gulli Baba से बोलता है, नहीं बाबा, ऐसा नहीं हो सकता है, सायरन हेड हमारा दोस्त बन चुका था तो वो हमारे साथ धोखा नहीं करेगा, और आपने भी तो उसे वार्निंग दी थी। और ये सुनकर बाबा बोलते हैं कि अगर ऐसा है तो आखिर यहाँ पर चल क्या रहा है और ये यूएफओ किसकी है। ये लोग बातें कर ही रहे होते हैं कि तभी यूएफओ से कोई उतरने लगता है। अरे ये क्या, ये कौन है? ये तो दिखने में बिल्कुल सायरन हेड जैसे लग रहा है, लेकिन ये सायरन हेड नहीं है, ये उसका एक साथी है जिसका नाम पाइप हेड है। Gulli Bulli और बाबा कुछ समझ पाते इससे पहले ही पाइप हेड ने उन पर हमला कर दिया। Gulli Bulli बाबा और शॉन के कुछ समझने से पहले ही पाइप हेड ने उन पर एक ज़ोरदार हमला कर दिया, जिसकी वजह से Gulli Bulli और शॉन बेहोश हो गए और उनकी जीभ भी पलट गई।
और बाबा भी पाइप हेड के इतने ज़ोरदार हमले को नहीं रोक पाए और फिर वो भी गिरकर बेहोश हो चुके हैं। अब पता नहीं बाबा को कब होश आएगा। सभी को बेहोश देखकर पाइप हेड काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है और इसके बाद वो बाबा के पास आकर खड़ा हो जाता है और बाबा को गुस्से से घूरने लग जाता है। आखिर ये बाबा के साथ करने क्या वाला है। पाइप हेड थोड़ी देर बाबा को घूरता रहता है और इसके बाद वो मन में सोचता है कि ये तो बुढ़ा हो चुका है, इसको खाने से मुझे ज़्यादा ताकत नहीं मिलेगी, आगे मोटे तगड़े लोग हैं, उन्हें खाने से मुझे ज़्यादा ताकत मिलेगी। और इतना सोचने के बाद पाइप हेड Gulli Bulli और शॉन के पास आ जाता है और फिर वो गुल्ली के पास आकर खड़ा हो जाता है और उसे देखने लग जाता है। थोड़ी देर तक गुल्ली को घूरने के बाद पाइप हेड गुल्ली को अपने हाथों में उठा लेता है और फिर वो अपने सर को बड़ा करता है और गुल्ली को खाने लग जाता है। और इधर बाबा को भी होश आ चुका है। अरे ये क्या, बाबा का तो सुपर एक्सट्रीम मोड ऑन हो चुका है। अब लगता है पाइप हेड का बचना नामुमकिन हो गया है। इसके बाद बाबा अपने हैमर को अपने पास बुलाते हैं और उससे पाइप हेड पर हमला करने की तैयारी करने लगते हैं।
My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
बाबा ने पाइप हेड को अपने एक ही वॉर से ढेर कर दिया और पाइप हेड को धूल चटा दी। अब पाइप हेड कुछ देर के लिए बेहोश हो चुका है और गुल्ली की जान बच गई, वरना पाइप हेड गुल्ली को खा जाता। पाइप हेड को धूल चटाने के बाद बाबा पाइप हेड के पास जाने लगते हैं। बाबा पाइप हेड के ऊपर चढ़ते हुए और आगे जाने लगते हैं और अपने हैमर के पास आकर खड़े हो जाते हैं। इसके बाद बाबा अपने हैमर को उठाते हैं और पाइप हेड की तरफ जाने लगते हैं। लेकिन तभी ये क्या हुआ, बाबा को ऐसा क्या दिख गया जिसकी वजह से वो वहीं पे खड़े हो गए? अरे ये क्या, ये तो यूएफओ है, इस बार ये किसको ले आया है? तो दोस्तों क्या होगा Gulli Bulli और शॉन का, और यूएफओ से इस बार कौन उतरने वाला है, ये सब हम देखेंगे नेक्स्ट पार्ट में। दोस्तों अगर आप पार्ट 5 देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और ये है पिछले वीडियो के सारे कमेंट्स। अगर आपका नाम इसमें नहीं आया है तो अभी के अभी जाके इस वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिए।